जितने आस्था चेनल पर कथा सुन रहे हो जितने फेस्बूक और यूटूब पर सुन रहे हो और साउधानी से सुनना आउले के ब्रक्ष की पत्तियों पर सयन करेंगे और भगवान शंकर उनका अनुमोदन करेंगे तक श्री हनमान जी महाराज उनसे धिंती करने के लिए पधार कुंगे 33 कवटी देवता भगवान विष्णु जब सयन से उठते हैं देव सोनी एकादशी को जब भगवान उठेंगे नेतर खोलेंगे तो पर्थम दर्शन भगवान विष्णु श्रीमत भागवत कथा इसकंद पुराण पदम पुराण अगनी पुराण जितनी भी पुराण उठाकर देखना की प्रथम वरणन आपको मिलेगा कार्तिक महत्तम का कि भगवान नाराईन सर्व प्रथम जब नेन खोलते हैं अपनी देव सोनी एकादशी से सो करकर देव उठनी एकदसी पर जब उठते हैं तो भगवान नेतर खोलकर सबसे पहले किसका दर्शन करते हैं इसकंद पुराण करती है विष्णु पुराण करती है कि भगवान नारेंट जब नेत्र खोलते हैं तो खुद की अर्धांगनी लच्छिनी भी नहीं महाराराण ब्रह्मा आदिक आदिक देवतार सब खड़े पर भगवान नेत्र नहीं खोलते हैं कब तक जब भगवान शंकर अपने ही मुख से भगवान श्री हरी का गुणगान नहीं दाते हैं डमरू का नादना आवला नूमी का आप लोग साधना करते होंगे जब कारतिक के महिने में आवला नूमी का भृत आता है तो जो उपास नहीं भी रखते हों जो फूजन नहीं भी करते हों उनसे मेरा निवेदन है कि इसकंद पुराण में कारतिके के पावन चरित्र में इसकंद पुराण में स्पष्ट किया गया और कल्यान का कारतिक खंड पढ़ियगा कभी योग लगे तो गिता फ्रेज गौरतपुर का कार्थिक खंड पढ़े अब पढ़ेंगे तो उसमें मिलेगा आपको कि आउला नौमी के दिन आउले के पेड़ के नीचे घीका दिया लगा कर मध्यान से पहले दोपहर के बारा बजे से पहले आउले के पेड़ के नीचे आउला नौमी के दिन कार्थिक के महिने में इसकंद पुरान करती है जो घीका दिया लगा कर पूजन करकर अपना पल्लू पसार कर आउले के ब्रच्च की डाली में से उस पे लगी हुई थोड़ी इसी चाल को अपनी उंगूठे और चीटी उंग्ली से अपने पल्लों में गिरा कर ले जा कर लाल कपड़े में हलडी के साथ अपनी तिजोरी में अलमारी में रख लेता है उसके घर में कभी बरकत की कमी नहीं होती है उसके घर में कभी संपदा की कमी नहीं हो उसके घर में धना वेभाव सत्ता बढ़ती है बढ़ती है आउला नुमी की कथा में परसंग आता है आउला नुमी का पूजन आपको करना आता है ब्रत करने वाली माता है ब्रत करती है आउले के पेड़ के नीचे जाकर पूजन करना बोजन करना आउले का ब्रच की छाया में बेठना उस दिन किसी को अपशब्द ना कहना आउले की पूजन करकर अपनी जोली को पसार कर चीटी उंगली और अंगुठे से आउले की छाल को थोड़ा से पल्लू में गिरा लेना उस छाल को ले जाकर अपनी बरकत में अपनी अल बच के पंद्रा मिनिट का एक समय होता है जिस व्यक्ति का रोख बिमारी समाप्त नहीं हो रही हो हॉस्पिटिल में पड़ा हुआ है कोई बहुत भारी बिमारी में घर्सी थे छूटी नहीं पारा तो रात्री को 9 बच कर 15 मिनिट पर किसी भी दिन शंकर भगवान के शिविलिंग का जो तुमारे घर में शंकर जी विराजमान हो उसका या शंकर जी के मंदर में जाकर शंकर जी का थोड़ा सा जल उसमें थोड़ा सा आउला पड़ा हुआ मतलब आओ लेके पानी से शंकर का अभिशेक पूजन कर लीजिए उसका नाम लेकर कर लो जो रोक से गरसी थो एक दिन, दो दिन, तीन दिन करोगे वो हस्पिटिल से छुट्टी करके जाएगा उसका रोक समाफ थो श्री शिवाय नमस्तु ब्यम सब बोली एक बार जमकर श्री शिवाय नमस्तु ब्यम प्रेक्टिकल जरूर करना कहीं सीवर वाला महरा जुट तो नहीं बोल रहा सास्त्रों की बाते हमरे जीवन में हमें सुक प्रजान करें इसलिए भाव का अनंत करते हुए आज की कता को विराम देते हैं इसी के साथ स्री शिवाय नमस्तु ब्यम हर हर महादेव घरगर महादेव